नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel A to Z mobile repairing में। आज आप जानेंगे mi6 या mi 6a में fake battery percentage या गलत battery percentage दिखाना, इस समस्या को हम कहाँ से और कैसे सॉल्व करेंगे और ये समस्या क्यों और किस कारण की वजह से या किन कारणों की वजह से आ सकती है। तो यहाँ पर सबसे पहली चीज़ है कि ये फ़ोन जो है बहुत फास्ट चार्ज हो रहा है और बहुत ही फास्ट ड्रेन हो रहा है। ये देखिए अभी तेईस परसेंट दिखा रहा, इसके पहले बाईस इक्कीस था और ये अभी आप देखिएगा यहाँ पे वीडियो नॉर्मल स्पीड से देखिए चौबीस हो गया। तो यहाँ हमारा फ़ोन जो है चार्जिंग की दर बहुत ज़्यादा है और लो होने की भी दर, बैटरी लो होने की भी दर बहुत ज़्यादा है। तो ऐसी कंडीशन आपकी बैटरी से भी हो सकती है या बैटरी कनेक्टर की सप्लाई वगैरह से भी हो सकती है। तो वो चीज़ें आपको सबसे पहले ट्रेस करनी होती हैं। और आपसे कहना चाहूँगा, यहाँ पे देखिए किसी ने काम किया हुआ है, कुछ सारे कंपोनेंट्स जो है मिसिंग है और कुछ कंपोनेंट्स टूटे हैं, कुछ कैपेसिटर ब्रेक हैं, कुछ सप्लाई वगैरह भी उखड़ चुकी हैं, निकल चुकी हैं क्योंकि किसी ने स्टील रिमूव किया है उसकी वजह से। और अभी देखिए यहाँ पे सत्ताईस परसेंट बैटरी हमारा शो कर रहा है, यानी सत्ताईस परसेंट चार्ज हो गया है, एक मिनट भी नहीं हुआ है, सात परसेंट चार्ज हो गया है। तो मतलब ये फ़ोन हमारा बहुत तेज़ चार्ज हो रहा है। अब हम सेट को ऑन करेंगे, ऑन करने के बाद चेक करेंगे कि क्या हमारा जो फ़ोन है ऑन पे भी सेम कंडीशन में है, मतलब ऑन पे भी जो हमारी चार्जिंग की स्पीड है, जो दर है वो ज़्यादा है। और सभी चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे दिखाने और बताने वाले हैं। वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा दोस्तों, पर अगर आप वीडियो को पूरा और लास्ट तक देखेंगे तो अच्छे से समझ सकेंगे और आपको ये कॉन्सेप्ट जो हमारा battery percentage शो करने का है कुछ मॉडल्स का, वो समझ में आ सकेगा। तो सबसे पहले हम फ़ोन को ऑन करते हैं और ऑन करने के बाद हम इसकी जो बैटरी वे हैं या बैटरी का वोल्टेज है, ये सारी चीज़ें मेजर करेंगे और आपको करके दिखाएंगे। तो ये एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है दोस्तों और इस टॉपिक पे बहुत कम वीडियो आपको यूट्यूब पर मिलेंगे और ये आप अगर डीपली समझ जाते हैं तो आप किसी भी ब्रांड का, किसी भी कंपनी का कोई भी मॉडल हो तो आप उसे आसानी से इस समस्या में सॉल्व और फिक्स कर सकेंगे। तो ये देखिए हमारा तीन परसेंट से स्टार्ट हुआ फ़ोन ऑन करने के बाद, तीन से तुरंत चार हो गया ऑन होते ही। और थोड़ा सा वेट करेंगे, पाँच भी हो जाएगा, छः भी हो जाएगा, सात भी हो जाएगा, अ, मतलब कि बीस पच्चीस परसेंट तक पहुंच जाएगा। देखिए पाँच हो गया। तो अभी मैं यहाँ पर जो है दोनों जगह आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ऊपर भी battery percentage शो कर रहा है हमारा और नीचे भी। तो क्या है डिफरेंस दोनों जगह पर, वो भी मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। देखिए यहाँ पे छः परसेंट दिखा रहा है हमारा, और नीचे कैमरे में रिकॉर्ड नहीं हो पा रहा, पर वहाँ पे एक परसेंट कम है। तो एक परसेंट का गैप भी दिखाने लगता है ये कभी-कभी चार्जिंग पे ऑन पे। तो ये सारी चीज़ें क्यों हो रही हैं, क्या रीज़न है, किस कंपोनेंट की दिक्कत है, किस पार्ट की दिक्कत है, किस सप्लाई की दिक्कत है, या कौन जिम्मेवार है इस समस्या के लिए, ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में क्लियर होंगी। तो सबसे पहले हम वोल्टेज को मेजर करते हैं, बैटरी का नॉमिनल वोल्टेज इस समय क्या है, जो कि चार्जिंग लगे हुए है, हमारे ये फ़ोन जो चार्ज हो रहा है। इस समय जब फ़ोन चार्ज हो रहा है तो हमारा जो वोल्टेज है three point seven two three four तक जा रहा है, मतलब फ्लक्चुएट हो रहा है वो चार्जिंग की वजह से, क्योंकि बैटरी चार्ज भी हो रही है हमारी, तो इस वजह से वोल्टेज कम ज़्यादा हो रहा है यहाँ पे। तो अभी देखिए हमारा फ़ोन जो है दस परसेंट चार्ज हो गया, तीन से स्टार्ट हुआ था और बात करें तो अभी ज़्यादा समय नहीं हुआ है और एक से डेढ़ मिनट भी हुआ होगा, तो आठ से सात से दस परसेंट फिर से चार्ज हो चुका है। तो मतलब ये हमारा फ़ोन जो है गलत चार्जिंग शो कर रहा है। तो इसे हम इस वीडियो में ये थोड़ा सा हम समय ले रहे हैं इस वीडियो को बनाने में, ताकि आपको अच्छे से प्रॉब्लम का भी दिखा सकें और प्रॉब्लम दिखाने के बाद इसे सॉल्व करें और सॉल्व करने के बाद जो है आपको दिखा सके कि ये सॉल्व हो भी गई है या नहीं हो गई। इसलिए वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा दोस्तों, पर माफ़ी चाहेंगे, आपको अच्छे से समझाने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा वीडियो लंबा होना। तो ये देखिए अभी हमारा चौदह परसेंट बैटरी चार्ज हो चुका है। तो बैटरी चार्ज बहुत तेज़ हो रहा है और जितना तेज़ चार्ज होगा उतना तेज़ ही आपका ड्रेन भी होगा, जाहिर सी बात है दोस्तों। ये देखिए तो समय बहुत कम आपका है बैटरी का जो चार्जिंग का और डिस्चार्जिंग का भी। तो अभी ये कॉन्सेप्ट आपको कैसे मैं समझाऊंगा और किस तरह से बताऊंगा, और हालांकि जो भी तरीका है वो जेन्युइन है, कोई ये नहीं है कि जुगाड़ वाला तरीका है, जेन्युइन तरीका है। और ये फार्मूला जो है सभी जगह अप्लाई होता है जहाँ पर भी battery percentage शो करता है, किसी भी पार्ट में, किसी भी सर्किट में या कोई भी आपका डायग्राम हो, सब जगह पर यही सेम तरीका चलता है। बस ये होता है कि कुछ जगह पर पॉजिटिव सप्लाई से होता है, कुछ जगह पर निगेटिव सप्लाई से होता है। तो अभी हमने चार्जर भी प्लग आउट कर दिया है और प्लग आउट करने के बाद आपको दिखाते हैं। ये देखिए अभी भी कंटिन्यूअस जो हमारा बैटरी का वोल्टेज है बढ़ रहा है, क्योंकि फ़ोन हमारा चार्ज पे नहीं लगा हुआ है फिर भी वोल्टेज बढ़ रहा है। मतलब बैटरी का परसेंटेज कहीं स्थिर है ही नहीं किसी भी कंडीशन में। ये देखिए चार्जर लगा था तब भी बढ़ रहा था और चार्जर नहीं लगा है तब भी बढ़ रहा है। मतलब ये प्रॉब्लम आ रही है हमारे फ़ोन में दोस्तों। तो इसे ही फिक्स करना है और इस वीडियो में देखिए इक्कीस परसेंट हो गया।
तो मैंने सभी प्रॉब्लम्स जो आ रही हैं इस समय बैटरी से रिलेटेड इस फ़ोन पे आपको दिखा दी, समझा दी और बता दी। अब आ रही है इसे सॉल्व करने की, फिक्स करने की, इसका सोल्यूशन कहाँ से होगा और कैसे आइडेंटिफाई किया मैंने और क्या ऐसे समस्याएँ हैं या कौन से ऐसे पार्ट्स हैं या सप्लाई हैं जिनसे आपकी ये समस्या होती है इन मॉडल्स में। तो सबसे पहले मैं बोर्ड को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद मैं थोड़ा सा कैमरे को जूम करूँगा ताकि आपको अच्छे से डिटेल में समझा सकूँ और बता सकूँ। तो मैं कैमरे वगैरह साइड में कर देता हूँ। तो फिर से मैं आपको दिखाऊँगा, ये देखिए। तो थोड़ा सा क्लीन कर लेता हूँ ताकि जो मीटर वगैरह है टेस्टिंग करने में थोड़ी सी आसानी भी रहे। तो अब मैं सबसे पहले बैटरी को मेजर करता हूँ, बैटरी कनेक्टर को, सॉरी दोस्तों, बैटरी हम पहले चेक कर चुके थे। देखिए पहली पिन हमारी ग्राउंड थी और दो बाकी जो थर्मल और वी एस आई ये दोनों भी आ रही हैं और पॉजिटिव सप्लाई भी आ रही है। सभी सप्लाई हमारी आ रही हैं, पर यहाँ पर देखिए ये मैं थोड़ा सा जूम करूँगा यहाँ पे ताकि आपको समझ में आ सके कि मैं क्या यहाँ पे समझाने वाला हूँ अभी। देखिए मैंने बैटरी को चेक कर लिया है और बैटरी कनेक्टर पर आने वाली सप्लाई को चेक कर लिया है। बैटरी कनेक्टर पे जो सप्लाई आ रही है वो ओके हैं। देखिए थोड़ा सा मैंने जूम किया और यहाँ पर ये देखिए, ये जो हमारी ग्राउंड से लगी हुई सप्लाई थी, माइनस सप्लाई, ये ग्राउंड में शॉर्ट कर दी किसी ने। और यहाँ पर देखिए, देख पा रहे हैं आप, ये देखिए कंपोनेंट लगा हुआ था कोई और वो मिसिंग है। तो जो इसका कॉन्सेप्ट होता है वो इस कंपोनेंट से शुरू होता है दोस्तों, और ये कंपोनेंट हमारा बैटरी के माइनस सप्लाई में इस मॉडल पे लगा होता है और कुछ सेटों में ये कंपोनेंट पॉजिटिव सप्लाई में भी होता है। और ये कंपोनेंट का नाम क्या है, नंबर क्या है और इसकी वैल्यू क्या है और ये काम कैसे करता है, ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो ये देखिए अभी हमने इस कनेक्शन को मिस किया तो यहाँ पर जो माइनस सप्लाई हमारी ग्राउंड आ रही थी और ये सेकेंडरी ये सप्लाई देखिए जो यहाँ पे एरो लगा हुआ है, ये ग्राउंड होती है, बीप देती है ग्राउंड से, जबकि ये देखिए स्टील निकालने में ये सप्लाई मिस हो गई है। अभी बीप नहीं दे रही पर रिवर्स आ रही है, रीडिंग दिखा रहा है यहाँ पे कुछ ओम्स की। तो यहाँ पे बीप आनी चाहिए ये कंपोनेंट, और बाकी वहाँ पे किसी ने जो एरो अभी आप देख पा रहे हैं, यहाँ किसी ने इस सप्लाई को ग्राउंड कर दिया था, जो कि हमारा बैटरी कनेक्टर का हिस्सा है, यानी बैटरी कनेक्टर की तरफ का माइनस हिस्सा है। बैटरी कनेक्टर की माइनस सप्लाई में ये कंपोनेंट लगा होता है दोस्तों। तो मैं अभी आपको थोड़ा सा आगे और डिटेल में समझाऊंगा यहाँ पे, ताकि आप समझ सकें कि एक्चुअल में ये कंपोनेंट है क्या और कैसे वर्क करता है और किस तरह से इसकी जो है वोल्टेज मेजर करने की क्षमता या फिर battery percentage मेजर करने की क्षमता होती है। तो मैं सेम सेट से सबसे पहले तो इस कंपोनेंट को अप्लाई करूँगा अपने बोर्ड पे।
सेकेंड बोर्ड पे जो हमारा सेम सेट है, मैं इससे निकालूँगा और इसे यहाँ पे अप्लाई करूँगा, क्योंकि जो मेरी मेनली समस्या है ये इस रजिस्टर की वजह से है और ये आर जीरो टेन है। आर जीरो टेन का मतलब है दोस्तों ये जीरो पॉइंट टेन ओम का रजिस्टर है, जीरो पॉइंट टेन ओम का, और इसे शंट रजिस्टर भी बोलते हैं। और इस वोल्टेज मतलब इस रजिस्टर के दोनों सिरों पर, इस रजिस्टर के दोनों सिरों पर दो सप्लाई अटैच होती हैं जो वोल्टेज को मेजर करती है। मिली वोल्ट में, मिली वोल्ट में उन वोल्टेज का जो है डिफरेंस होता है, क्योंकि एक तरफ से वोल्टेज इन हो रही है, दूसरी तरफ आउट हो रही है। तो जिस तरफ से इन हो रही उस तरफ कितना वोल्टेज है, उसके आउटसाइड कितना वोल्टेज है, उन दोनों वोल्टेजेस में जो अंतर आता है उस अंतर के, उस अंतर को जो हमारा फ़ोन है रीड करता है, उस अंतर से ही हमारा फ़ोन जो बैटरी का परसेंटेज है वो शो करता है। आप समझ गए, ये सेंटर रजिस्टर है और इसके अक्रॉस जो वोल्टेज क्रॉस होता है और उसके अक्रॉस जो ड्रॉपिंग होती है वोल्टेज में, उस ड्रॉपिंग को मिली वोल्ट में ड्रॉपिंग होती है दोस्तों ना के बराबर, पर हमारा फ़ोन उसी सप्लाई को, उसी वोल्टेज को सेंस करके हमारी बैटरी को सेंस करता है कि हमारी बैटरी कितने परसेंट है, यानी कितनी परसेंटेज हमारी बैटरी है, वो इसी रजिस्टर के थ्रू जो है पता करता है हमारा फ़ोन। और आप समझ गए होंगे कि इसका एक सिरा हमारा ग्राउंड होता है और जो भी ग्राउंड होता है उसकी आड़ में, ये देखिए यहाँ पे पहले तो मैं आपको दिखा दूँ, ये देखिए ये हमारा यहाँ पे कोई शो नहीं कर रहा सप्लाई, जबकि यहाँ पे भी सप्लाई होती है। ये बोर्ड हमारे आईसी निकली हुई है इस वजह से शो नहीं कर रहा। और यहाँ पर देखिए ये बीप शो कर रहा है, ये ग्राउंड से है और ये सप्लाई नहीं शो कर रहा क्योंकि आईसी नहीं लगी हुई, कोई भी आईसी यहाँ नहीं लगी हुई है। तो ये यहाँ से ग्राउंड होती है, जबकि हमारे सेकंड बोर्ड जो है देखिए ये हमारा ओके बोर्ड है, यहाँ ग्राउंड बता रहा है हमारा एक सप्लाई जो कि ग्राउंड होना चाहिए। और अभी हमारा जो दूसरा बोर्ड है यहाँ पे देखिए, इसमें जब हमने चेक किया तो रजिस्टर का जो एक सिरा ग्राउंड था वो यहाँ पे बोर्ड स्क्रैच होने से या टूटने से या टीन निकालने की वजह से वो सप्लाई जो ग्राउंड थी वो मिस हो गई। ये देखिए, अब देखिए हमने रेजिस्टेंस को लगा दिया और यहाँ पे बीप नहीं आ रही। ये देखिए ये सिरा हमारा ग्राउंड होना चाहिए, यहाँ से, यहाँ से देखिए मैंने पहले भी बोला हुआ था ये ग्राउंड होनी चाहिए। और इस रजिस्टर के ग्राउंड होने के बावजूद दो सप्लाई हमारी रजिस्टर के दोनों इन और आउट साइड, साइड आती हैं। और ये चीज़ समझाने के लिए मैं एक पिक आपको दिखाता हूँ एम आई फाइव ए की, जो कि मैंने रिपेयर की हुई थी इसके पहले भी, इस फॉल्ट को ही सेम कंडीशन में। तो ये देखिए दोस्तों सामने कॉर्नर पे आप एक पिक्चर देख पा रहे हैं, ये हमारा एम आई फाइव ए का है। और देखिए आर जीरो टेन रजिस्टर जो यहाँ पे लगा हुआ है, इसके दोनों सिरों से एक एक सप्लाई देखिए निकल कर इस आई सी पे आई हुई है, जो हमारी battery percentage को जो है शो कराती है जो आई सी।
और जिस आईसी से हमारा सेंस होता है कि ये हमारा जो है बैटरी का परसेंटेज क्या है क्या नहीं है। और वहाँ पर भी मैंने आपको पहले भी वीडियो बना के दिखाया हुआ है फाइव ए का भी, कि battery percentage किस आईसी से और किस कंपोनेंट की वजह से होता है। तो ये कंपोनेंट हालांकि बहुत कम ख़राब होता है दोस्तों, इसकी वजह से दिक्कत बहुत कम आती है, पर इस सप्लाई से लगे हुए कंपोनेंट्स या सप्लाईज को टूट जाने से या ब्रेक हो जाने से या किसी की गलती से तोड़ देने की वजह से ये समस्याएं आती हैं दोस्तों। और ये मैं कई बार सॉल्व कर चुका हूँ और इस बार मैं आपको दिखाना चाह रहा था, बताना चाह रहा था। देखिए अब मैंने वो जो माइनस सप्लाई है जो ग्राउंड सिरा था उसे ग्राउंड से कनेक्ट कर लिया है। हाँ, मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा दोस्तों, ये कंपोनेंट किसी किसी सेट में पॉजिटिव सप्लाई से लगा होता है और किसी किसी सेट में निगेटिव सप्लाई से लगा होता है। वो अलग तरीका है, क्योंकि वहाँ पर जो पॉजिटिव में होगा तो वहाँ पे बीप नहीं शो करेगा ग्राउंड से, क्योंकि वहाँ पे पॉजिटिव से लगा हुआ है। पर सेम फार्मूला होता है इस रजिस्टर के दोनों तरफ जो अक्रॉस वोल्टेज का डिफरेंस होता है, उस वोल्टेज के डिफरेंस को आइडेंटिफाई करके हमारा फ़ोन जो है, फ़ोन की बैटरी का परसेंटेज शो करता है। सीधी सी बात यह है, सीधा सा फार्मूला यही है। तो आप समझ गए होंगे मेरे हिसाब से, और कमेंट में बताइएगा कि आपको ये वीडियो हमारा समझ में आया भी है कि नहीं। और अगर नहीं आया तो कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर नहीं पसंद आया तो डिसलाइक भी कर सकते हैं आप वीडियो को, और अगर पसंद आया तो लाइक भी करें दोस्तों, और शेयर भी करें अपने दोस्तों तक। और मैं कोशिश करूंगा अगर आपकी समझ में नहीं आया दोबारा से इस टॉपिक पे फिर से वीडियो बनाने की और डिटेल में अच्छे से समझाने की। तो फ़िलहाल मैं सेट को ऑन करके अभी इसका जो परसेंटेज की समस्या थी वो सॉल्व हो गई या नहीं हो गई, ये आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ पे, और अच्छे से बताने की कोशिश करूँगा। तो देखिए दोस्तों, अब हमारा फ़ोन जो है बाईस परसेंट चार्जिंग डायरेक्ट दिखा दिया है यहाँ पे, जब भी मैंने ऑफ़ की कंडीशन पे लगाया है फ़ोन को। तो मैं थोड़ा सा वेट करूँगा, और ये वीडियो लंबा हो रहा है मुझे पता है दोस्तों, और मैं ज़्यादा लंबे वीडियो नहीं बनाता हालांकि, क्योंकि मैं चाहता हूँ आपको सिर्फ और सिर्फ सोल्यूशन दे सकूँ और आपका कम से कम वेस्ट हो समय और आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं उनका सोल्यूशन हो सके। तो दोस्तों आइए अब चेक करते हैं अपने फ़ोन को कि हमारे जो फ़ोन की समस्या थी बहुत तेज़ बैटरी चार्ज करने की, बहुत फास्ट बैटरी चार्ज करने की, वो सॉल्व हुई या नहीं हुई। जो हमारा परसेंटेज है बार बार बढ़ रहा था लगातार बहुत स्पीड से, वो हो रही है या नहीं हो रही। और मैं आपको बता दूं, अब ये हमारी बैटरी जो है स्थिर हो चुकी है, एक तरीके से स्थिर परसेंटेज शो करने लगी है। अभी यहाँ पे जो हमारा प्रॉप सही से लग नहीं पा रहा था, जिसकी वजह से three point four two five two दिखा रहा था वोल्टेज, थ्री पॉइंट सेवन के आसपास बैटरी है अभी भी हमारी। और मैं आपको बता दूं यहाँ पे स्टेबल नहीं है अभी बैटरी, जिसकी वजह से तो पहली बार में परसेंटेज जो चार्ज होने में, यानी कि परसेंटेज को बढ़ाने में थोड़ा सा टाइम ले रही पहली बार, क्योंकि बैटरी स्थिर नहीं है। चार्ज जब हम कर रहे थे बहुत स्पीड से चार्ज चार्ज हो रही थी, रजिस्टेंस लगा हुआ था हमारे फ़ोन पे, और मतलब सॉरी दोस्तों रजिस्टेंस नहीं लगा हुआ था, जो कि हमारी बैटरी को वोल्टेज देता है थोड़ा सा रेगुलेट करके।
और अब जो हमारी बैटरी चार्ज हो रही है नॉर्मल स्पीड से चार्ज होगी, बस पहला परसेंटेज जो है थोड़ा सा लेट बढ़ेगा, क्योंकि हमारी जो बैटरी है बहुत तेज़ी के साथ अभी इसके पहले चार्ज हो रही थी, डायरेक्ट जो है बिना रजिस्टर के चार्ज हो रही थी, इसकी वजह से। तो दोस्तों ये वीडियो हमारा कैसा लगा आपको कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए।